नमिश्कार मेरचा सिंग स्वागित करती हूँ हमारे खास कारिक्रम आज की राशी फल में आज बताएंगे कि आपका दिन कैसा बीतने वाला है पूरे दिन आपको किन-किन संगहशों से गुजरना पड़ेगा साथी किन उपाईउं को करके आप परिशानियों जे चुटकारा पा सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ये खास चो आज का राशी फल मेश राशी आज आप अपने आसपास के लोगों से संपर्क बनाने में व्यस्ति रहेंगे प्रेमी प्रेमिकाओं के बीच विवात हो सकता है सुआस्ते और धन की स्थिती आपके पक्ष में रहेगी उपाई ओम सत्य लक्षमे नमा मंत्र का 108 बार ज्वाब करें व्रिशव राशी धन की निकासी की भविश्यमानी की जा सकती है सुआस्ते में मजबूती देखी जा सकती है अपने आंत्रिक विकास पर अधिक ध्यान देंगे उपाई भगवान शिप का गन्ने की रस्से अभिशे करें मिथुन राशी किसी परिचित से मुलकात होने की संभावना है सुआस्ते सकरात्मक दिख रहा है नौकरी में इस्थान परिवर्तन के योग बनेंगे उपाई ओम श्री वस्त सलाई नमा मंत्र का जाप 108 बार करें करिक राशी स्वास्ति और धन अंतताहा आपके पक्ष में हो जाएंगे यात्रा में कीमती समान का विशेश द्यान रखें विद्यार्कियों को अपनी शिक्षा के संबंद में अच्छी खबर मिलने की उम्मीद है उपाई भगवान श्री विश्नु जी की आराधना करें सिंग राशी क्रोध पर नियंतरन रखें आत्म विश्वास के साथ काम करें आपके स्वास्ति काट आश्वा जनक दिख रहे हैं उपाई शिबलिंग पर दूद चड़ाएं कन्याराशी स्वास्ति और धन की स्थिती में मजबूती देखने को मिल सकती है किसी महत्पपून कारे में सफलता मिलेगी व्यापार में नई सहयोगी बनेंगे उपाई मा दुर्गा की आराधना करे तुला राशी आयके स्थ्रोतों में व्रधी होगी आज स्वास्ति और धन की स्थिती आपके लिए काफी अनुकूल रहेगी विरोधी पक्ष आपके प्रती कुछ नरम रहेगा उपाई काली उड़त जल में प्रवाहित करे व्रिशक राशी नौकरी में पदोन्नती के योग बनेंगे व्यापार में नई प्रयोग लाबकारी सिद्ध होंगे खुद को अधिक तनाव में डालने से बचे उपाई किसी सुहागन स्त्री को हरे वस्त्रदान करे धनू राशी कर्म आपको आश्चर्य चकित करके वापस आने वाला है अंचाही लंबीदूरी की यात्रा पर जाने के योग बनेंगे पोट का चहरी के मामलों में पढ़ सकते हैं उपाई भैस की सेवा करे मकर राशी कोई शुप समचार प्राप्त होगा कोई कीमती वस्तू चोरी हो सकती है उपाई ओम शुक्राय नमा मंत्र का स्विटी की माला पर जाब करे कुम्ब राशी कोई रुका हुआ काम पूरा होगा रोजमर्रा के कारे में विग्न आ सकता है घनिष्ट साथी पदोनती में बाधक बन सकता है उपाई ओम अम्रत लक्षमय नमा मंत्र का 108 बार जाब करे मीन राशी नौकरी में स्थान परिवर्तन के योग बनेंगे व्यापार में विस्तार की योजना सफल होगी मार्ग में जानवर के कारण दुरघटना हो सकती है उपाई ओम श्री राधे कृष्ण नमा मंत्र का जाब 108 बार करे जाहिरे आज के समय में बहुत से ऐसे लोग हैं जो राशी फल में विश्वास रखते हैं और उनकी राशी उनके लिए कारगर भी सावित होती है ऐसे लोगों के लिए हम रोजाना अपना ये शो लेकर आते ही ताकि वो अपनी दंचारिया को जान सकें खेर आज के राशी फल में बस इतना ही देश दुनिया की तवाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहे है से न्यूस भारत के साथ हर ख़बर आपके साथ आपके हाथ